आज के बदले हुए माहौल में सुहाग के त्योहार Karva Chauth मनाने का तरीका भी बदल गया है। जब भोपाल के भोजपुर क्लब में Karva Chauth मनाया तो वहां मौजूद हर शख्स झूम उठा। यहां महिलाओं ने पारंपरिक और मॉडर्न दोनों तरह के अंदाज में Karva Chauth मनाया और अपने पति की लंबी उम्र की कामना की। मेहंदी, शगुन की थाली, पति का प्यार और 16 श्रृंगार, ये सब था Karva Chauth पार्टी में। सबका मानना था कि Karva Chauth का दिन तो व्रत व उसकी पूजा में ही निकल जाता है, जिससे एंजॉयमेंट नहीं हो पाता, इसलिए क्यों ना एक दिन पहले ही त्योहार मना लिया जाए। आजकल Karva Chauth मनाने का बड़ा मकसद है कि महिलाएं इस फेस्टिवल को फुल एंजॉय कर सकें। लोगों की इसी सोच को देखते हुए शहर में Karva Chauth ट्रेंड बढ़ रहा है। अब लेडीज क्लब्स, होटल्स, सोसाइटीज व यहाँ तक कि लोग अपने घरों में भी इस तरह की पार्टियां रखने लगे हैं। Karva Chauth में महिलाएं सारे फंक्शंस एंजॉय करती हैं जो उनकी हॉबीज होती हैं। यही नहीं, अब तो कई जगह तो टैलेंट उभारने के तौर पर भी इसे ऑर्गेनाइज किया जाने लगा है। दोस्तों, आपने प्री वेडिंग तो कहीं देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं प्री Karva Chauth सेलिब्रेशन। तो ये प्री Karva Chauth सेलिब्रेशन होता क्या है, हम जानेंगे यहीं की महिलाओं से। पहले मैं आपको बता दूं, हम खड़े हैं यहाँ पे भोजपुर क्लब के ग्राउंड पे, जहाँ प्री Karva Chauth सेलिब्रेशन चल रहा है। यहाँ हम देख सकते हैं महिलाओं में कितना ज्यादा उत्साह है और कितने अच्छे से यहाँ सब कुछ सेलिब्रेट हो रहा है। तो आइए जानते हैं यहीं की महिलाओं से कि ये लोग यहाँ पे कैसे इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। मैम, पहले आपसे पूछूंगी, ये आप किस तरह से सेलिब्रेट कर रहे हैं, यहाँ पे क्या क्या चीजें हैं?
देखिए, दिवाली आने वाली है। दिवाली से पहले Karva Chauth is the first celebration जिसके तहत अब हमारी सारी त्योहारों की रौनक चालू हो गई है। और रेखा ने जो ये कार्यक्रम रखा है उसके तहत हम लोग Karva Chauth को भी 2 दिन पहले ही कर रहे हैं, वार्म अप कर रहे हैं कि अब पूरा त्योहार हमारा अच्छी तरह से मने। एंड फैंटास्टिक अरेंजमेंट्स हैं, तो हम लोग पूरी तरह से मौज मस्ती कर रहे हैं और अब माहौल चालू हो गया है कि अब त्योहार चालू है।
लेकिन मैम Karva Chauth में तो भूखे रहते हैं, उस दिन तो क्या पूरी तरीके से सब ऐसा होता है, तो ये पहले मनाने का ये क्या ट्रेंड है?
देखिए, हम अपने हर त्योहार की कोई ना कोई एक विधि है, है ना। अब Karva Chauth पे उस दिन नहीं खाएंगे, थोड़े से डल रहेंगे, बट त्योहार का एक अलग एक उत्सव माहौल जो है वो प्री Karva Chauth में ही हम कर सकते हैं, जिसको हम सेलिब्रेट कर रहे हैं आज।
बिल्कुल मैम, मैं आपके हाथों की मेहंदी देख सकती हूँ, कितनी सुंदर है। मैम आप यहाँ पे कब से आई हुई हैं और आपको यहाँ कैसा लग रहा है?
वैसे रेखा के इस प्रोग्राम में शायद 10-15 साल से आते हैं और वेट करते हैं, क्योंकि हर साल ये प्री Karva Chauth रखती ही रखती है और very good way to meet everybody, all our friends, we are dressed up, so we wait for this.
Ma'am आपको कैसा लगता है Karva Chauth के पहले प्री Karva Chauth सेलिब्रेशन मनाना, वो भी इतने अच्छे अरेंजमेंट के साथ?
एक बहाना चाहिए सबको तैयार होने का, सुंदर दिखने का and just celebrate because it is the moment to be together and celebrate the moments together. तो प्री Karva Chauth तो नाम दिया है, वैसे तो सबको मिलके एक दूसरे के साथ मिलना, खाना पीना, मेहंदी लगाना जो सबसे ज़्यादा क्रेज होता है, सो रेडी होना। या thank you Rekha for such beautiful beautiful arrangement. Thank you.
तो हम यहाँ की ऑर्गेनाइजर से अब बात करेंगे कि उनने यहाँ का कैसे अरेंजमेंट किया, कहाँ से उनको ये आइडिया मिला प्री Karva Chauth सेलिब्रेशन को मनाने का। मैम इंडिया फर्स्ट में पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you very much.
Ma'am मैं आपसे जानना चाहूंगी आपको ये आइडिया भोपाल में लाने का कहाँ से मिला?
बेसिकली ये मैं काफ़ी सालों से कर रही हूँ और अपने जब से मैं नया न्यू ब्रांड लेके आई हूँ कुट्यूर, तो ये मेरा तीसरा साल है कि मैं अपने दोस्तों के लिए, अपने कस्टमर्स के लिए ऑर्गेनाइज कर रही हूँ। कोशिश यही रहती है कि एक मौका दे हम उन्हें अपने साथ मस्ती मारने के लिए, डांस करने के लिए, एक अच्छा खुशनुमा माहौल करने के लिए। और Karva Chauth से अच्छा ऑस्पिशियस कुछ नहीं हो सकता। ये एक सुहागनों का त्यौहार है। All are married, we want all of them to celebrate mehndi with us. वो हमारे यहाँ आए, डांस करें, मस्ती करें, मेहंदी लगा के जाएं और बहुत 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 ब्लेसिंग्स लेके जाएं। This is what we want.
Ma'am जानना चाहेंगे यहाँ पे और क्या क्या हो रहा है, मतलब मैंने सिर्फ अभी यहाँ पे मेहंदी देखा, मेहंदी के अलावा और यहाँ पे क्या क्या है?
यहाँ सेल्फी बूथ बनाया है। एवरीबडी, सबको आजकल कुछ ना कुछ हो ना हो, सबको पहले अपना एक फोटोग्राफ खींचना होता है। So I have made 2 selfies. I have decorated this place on the theme of Punjabi, ताकि थोड़ा बहुत आपको एक लाइन मिल जाए कि क्या करना है क्या नहीं करना। 10-12 मेहंदी वाली आई हुई हैं जो मेहंदी लगा रही है। एक हाथ में मेहंदी लगाने में कम से कम 10-15 मिनट लगते हैं। खाना है चटपटा जो लेडीज़ को पसंद है, chaat, papdi and all. So everyone is enjoying and I am very thankful to all of them कि इतने प्यार से एफर्ट करके इतने अच्छी तरह तैयार हो गए। मेरे ख्याल से इतना अच्छा तैयार तो Karva Chauth में भी नहीं होते होंगे जिस दिन वो आज यहाँ आते हैं। And I am really thankful to all of
Ma'am मैं आगे आपसे बस ये आखिरी ही पूछना चाहूंगी कि मतलब Karva Chauth तो 17 को है, तो ये आज प्री सेलिब्रेशन करने का मतलब मोटिव क्या होता है?
प्री सेलिब्रेशन का मतलब ये होता है कि Karva Chauth से पहले सब महिलाएं, लड़कियां मेहंदी लगाती हैं। आखिरी दिन करने में बहुत परेशानी होती है क्योंकि बहुत क्योस होते हैं, हर जगह मेहंदी वाली बुक होती है। सो I want कि लोग सुकून से आराम से मेहंदी लगाएं। मेहंदी का वैसे भी रंग दूसरे दिन ज़्यादा अच्छा चढ़ता है, एक दिन छोड़ के। जिस दिन Karva Chauth होता है उनके हाथ एकदम काले काले दिखते हैं। सब लोग सुबह Karva Chauth विश करते हुए thanks बोलते हैं, देखो हमारी मेहंदी बहुत अच्छी लगी। सो इसलिए हम लोग एक दिन पहले मेहंदी रखते हैं ताकि लोग आराम से सुकून से अपनी मेहंदी लगाएं और अगले दिन तैयारी करें, क्योंकि Karva Chauth से पूरा दिन भूखे और प्यासे रहना चाहिए पड़ता है। तो इतना हेक्टिक होने के बाद अगले दिन लड़कियों को बहुत मुश्किल हो जाता है।
Thank you so much ma'am. तो ये थे हमारे साथ यहाँ के ऑर्गेनाइजर रेखा जी, जिन्होंने बहुत ही बखूबी से यहाँ का पूरा जो इंतजाम है वो किया है। आप भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा यहाँ पे औरतों में उत्साह देखने को मिल रहा है और काफ़ी खुश दिख रही हैं सारी औरतें, काफ़ी तैयार होके आई हैं, सब बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिख रही हैं। फिलहाल अब मुझे दीजिए इजाज़त, आप देखते रहिए इंडिया फर्स्ट न्यूज़। गौरतलब है कि Karva Chauth हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। यह पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश और राजस्थान में खास रूप से मनाया जाता है और कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। पुराने समय से ये माना जाता है कि ये पर्व सौभाग्यवती स्त्रियां मनाती हैं। Karva Chauth का व्रत सुबह से शुरू होकर रात में चंद्रमा दर्शन के बाद पूरा होता है। Bureau report, India first news.
खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाइए और इंडिया फर्स्ट न्यूज को Subscribe कीजिए और हमारी एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी करें।